नमस्कार, स्वागत है, आप देख रहे हैं Manchaha News, मैं आपके साथ अंकित सिंह चौहान। भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में तमाम बड़ी चीज़ें होती हैं और अक्सर ही हम आपको बताते भी रहते हैं, लेकिन आज जो कुछ होने वाला है आप देखकर कहेंगे कि हाँ वाकई में कुछ नया है। और हमारे बीच जो आज सिंगर हैं उनका परिचय मैं खुद नहीं बताने वाला हूँ, क्योंकि थोड़ा इंतज़ार कर लीजिए, वो खुद बताएंगी और अपने बारे में जो बताएंगी आज से आप भी उनके फैंस हो जाएंगे अगर आपने इससे पहले इनका गाना नहीं सुना है तो। चलिए चलते हैं। तो सबसे पहले आपका स्वागत है और हमारे दर्शकों को अपना नाम बताइए और आप कहाँ की रहने वाली हैं वो बताइए।
थैंक यू सर आपको। और सबसे पहले Manchaha News चैनल से जो जितने भी दर्शक लोग हमको देख रहे हैं, आप सभी को मेरी तरफ से सादर प्रणाम और दिल से धन्यवाद। मैं गायिका Soni sahani आजमगढ़ से बिलोंग करती हूँ और प्रेजेंट टाइम मैं पटना में हूँ।
यूपी आजमगढ़ से आपकी सफ़र जो शुरुआत हुई सिंगिंग की और अभी फ़िलहाल आप यहाँ तक हैं, कितना मेहनत करना पड़ा आपको इन सब चीज़ों को पाने के लिए?
जी। सर मेहनत तो बहुत करना पड़ा और मैंने मेहनत को किया भी और उसका रिस्पांस भी अच्छा ही मिला। आगे भी मेहनत करना बहुत ज़्यादा करने की कोशिश है और जो मेरा लक्ष्य है उस लक्ष्य को हासिल करने का मेरा फैसला है।
अभी तक आपने कितने एल्बम में अपनी आवाज़ दे चुकी हैं, आपके गाने आ चुके हैं?
ज़्यादातर मेरे गाने सोलो आते हैं, सिंगल सॉन्ग, बाकी डुएट भी मिलता है तो मैं गाती हूँ अच्छा से। मैक्सिमम मार्केट में मेरा डेढ़ सौ के आसपास गाने हैं यूट्यूब पर।
कौन-कौन से आपकी भाषा में गाने आते हैं?
भाषा भोजपुरी ही है मेन, ठेठ भोजपुरी खाटी।
हम्म।
और
कुछ एक आध सॉन्ग जो हमारे दर्शकों के लिए आप गाना
सोना लागे तोहरा बिना हमके घर अंगनवा, आ सोना लागे तोहरा बिना हमके घर अंगनवा, तोहरा बिना तड़पे परनवा ना, बोला कहिया घरे अइबा ए सजनवा ना, आ बोला कहिया घरे अइबा मोर सजनवा ना।
क्या बात है, बहुत
दस मिलियन के आसपास गया, दस मिलियन से पार हुआ है। बहुत ही ज़्यादा प्यार आशीर्वाद मिला मुझे पब्लिक का। फिर दूसरा गाना मेरा उसी कंपनी से आया, रउआ कुछ दिन सूती जाके बहरी बलम, ये एक मिलियन गया। फिर इसके पहले मैंने ए एफ कंपनी मेरा है, उस कंपनी से मैंने एक निर्गुण गाया, दो मिलियन वो भी गया।
मतलब कहें तो काफ़ी पॉपुलैरिटी है यूट्यूब के दुनिया में और तमाम जितने भी आपके गाने हैं काफ़ी मतलब वर्ल्ड वाइड लोग देखते हैं और पसंद करते हैं।
प्रयास है। हाँ हाँ पसंद करते हैं।
आ, मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा कि आपकी जो ये सिंगिंग की जर्नी है, इस साल कब से आप इस इंडस्ट्रीज़ में आई हैं?
इंडस्ट्रीज़ में मैं जो है कदम रखी 2016 से, लेकिन कुछ पारिवारिक जिम्मेदारियाँ और फिर मेरा एजुकेशन भी था।
जी जी।
पढ़ाई को देखते हुए, घर का ज़िम्मेदारी को देखते हुए मैं ज़्यादा इस पर फोकस नहीं कर पाई।
हम्म हम्म।
2019 से मैंने इस पर बिल्कुल हाँ एकदम दो हज़ार उन्नीस हाँ ग्रेजुएशन मेरा कंप्लीट होने के बाद मैंने सिंगिंग को ही अपना करियर बनाया।
वापस से फिर काम करना शुरू किया, मतलब दिल से, दिल और जान लगा दी। Okay okay.
2019 में मैंने
फैमिली में कितने लोग हैं आपके?
फैमिली में मेरे पांच लोग हैं।
सबसे बड़ी हैं आप?
नहीं, सिस्टर में हम लोग तीन बहन दो भाई हैं। सबसे छोटी मैं हूँ बहनों में, और एक मेरा भाई है जो मेरे से छोटा है।
स्कूल के कुछ ऐसी यादें भी हैं जो कि उस समय आप गाना गा, गाती थी, लोग देखते थे आपको?
हाँ सर, स्कूल की मेरी यादें, मैं जब पढ़ाई कर रही थी तो मैं उस समय अपने स्कूल की स्टार थी।
लड़की होने के नाते कभी आपको कुछ मुश्किल ऐसे फिर या फिर कोई चुनौती ऐसा सामना करना पड़ा?
हाँ सर, लड़की लड़की जब गीत संगीत के फील्ड में आना चाहे तो ये बहुत प्रॉब्लम की बात है। एक लड़की के लिए गीत संगीत के फील्ड में आने आने के लिए सोचना पड़ता है।
जी जी।
तो एक होता है ना कि इसका सब कही, तो उस चीज़ से मैं भी डरती थी।
हाँ हाँ।
अ, लेकिन मेरे घर में जो मेरे भाई थे, माननीय मेरे बड़े भैया करण निषाद व पवन निषाद, उन लोगों ने मेरी प्रतिभा को पहचाना, मेरे जुनून जो मेरे अंदर था, हाँ, उस चीज़ को उन लोगों ने पहचाना और मुझे खुलकर सपोर्ट किया।
हम्म हम्म हम्म, जो हुनर था आपके अंदर, सपोर्ट किया, जिसकी वजह से आप,
हाँ, उस सपोर्ट का मैंने सही लाभ उठाया।
यानी कि रक्षाबंधन का जो गिफ्ट है आपको बहुत अच्छा से मिला।
जी, एक मुझे गर्व महसूस होता है कि मैं उन भाइयों की बहन हूँ।
क्या बात है, मतलब एक समाज के लिए एक सबसे बड़ी इन्होंने बात कही है कि लड़की होने के नाते उन लोगों का मंजिल चुनना काफ़ी मुश्किल होता है, लेकिन भाइयों ने जिस तरह से सपोर्ट करा है वो सबसे आपके लिए बेस्ट था और एक है तो एक बड़ा पूरी दुनिया आपके लिए था वो।
हाँ। हाँ। हाँ हाँ। जी जी। अ, मतलब एक समाज में नया मैसेज आता है कि बच्ची के अंदर या बच्चा के अंदर जो क्वालिटी है उसको अ, आगे बढ़ाने के लिए मौका देना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल।
तो जो मेरे भाइयों ने दिया, सब मेरा समस्त परिवार मुझे बहुत काफ़ी सपोर्ट किया सर।
तो आपका अभी और कोई गाना है जो अभी फ़िलहाल में आने वाला है या फिर आया है जो हाल फ़िलहाल में?
हाँ सर, आ, बोल बम का गीत कल एक रिकॉर्ड हुआ, बहुत अच्छा लगा, जो मुझे अच्छा लगा गाने में।
जी जी। I hope कि दर्शकों को भी पसंद आएगा। तो दो लाइन हमारे दर्शकों के लिए।
हाँ। हाँ, वो गीत सुनाती हूँ। हम्म हम्म कहाँ बाड़ा पिया भुलाइल, आ घरे आवा सावन नियराइल। कहाँ बाड़ा पिया भुलाइल, घरे आवा सावन नियराइल। अब की बेर घुमा दा देव घरवा, ना त चल जाइब हम अपने नैहरावा, ना त चल जाइब हम अपने नैहरावा।
ना त चल जाइब हम अपन।
क्या बात है, बहुत अच्छा है। मैं आपसे ये पूछना चाहूँगा जो कि अक्सर ही लड़कियों से सवाल किए जाते हैं अश्लीलता पे, भोजपुरी में आप अश्लीलता को कहाँ देखती हैं और क्या आपके अंदर उसके अंदर जो सवाल खड़े होते हैं वो क्या हैं भोजपुरी में अश्लीलता को देखकर?
जी। आ, सबसे बड़ी चीज़ सर ये है कि मैं जो भी कहूँगी ये अपने मन की बात मैं अपने दर्श-, दर्शकों को बताना चाहूँगी कि मैं भोजपुरी भाषा गंदा नहीं है, बहुत ही मीठा भाषा है, हम लोग का मातृभाषा है।
बिल्कुल।
लेकिन जहाँ तक मेरा सोच है कि भोजपुरी में अश्लीलता ना हो, गाने गाया जाए जो सब कोई सुने, फैमिली में भाई बहन समस्त परिवार के सामने सुना जाए।
हम्म, हम्म।
और
भोजपुरी इंडस्ट्रीज़ में कौन सा सिंगर आपको बहुत पसंद है?
आवाज़ के मामला में अ, मतलब जेंट्स में मैं पवन सिंह जी को Follow करती हूँ और फीमेल सिंगर में मैं शारदा सिन्हा जी को Follow करती हूँ।
जी। लड़की होना ज़्यादा मुश्किल है या फिर सिंगिंग लाइन में आना?
<laughs> नहीं, लड़की होना मुश्किल नहीं है, लेकिन गीत संगीत के फील्ड में आना ये बहुत मुश्किल है, गीत संगीत खासकर।
लेकिन आपने सारे जो चुनौतियां हैं या फिर जितने भी कठिनाइयाँ हैं सबको बंधन को तोड़ा और आज एक सक्सेस की राह पे हैं और आगे लगातार बढ़ती। तो लास्ट में मैं सवाल खुद से भी पूछना चाहूँगा क्योंकि और साथ ही वैसे फैंस भी हैं जो तमाम अ, कैमरे के पीछे रहते हैं या फिर कहें तो उनको उस सब चीज़ों की जानकारी नहीं होती कि आप शादी का प्लानिंग क्या है आपका या फिर कब शादी करना चाहेंगी?
शादी <laughs> शादी का तो सर अभी मेरा कोई सोच नहीं है फ़िलहाल। शादी घर वालों के ऊपर मैं छोड़ी हूँ, घर वाले मेरे भैया लोग हैं, <laughs> वो लोग को जब लगेगा जैसा लगेगा वो लोग सोचेंगे।
ऐसा नहीं अपने तमाम फैंस का दिल तोड़ रहा है आप, जैसे कि आपने बोला कि शादी की जो प्लानिंग है आपकी या फिर आपके फ्यूचर प्लानिंग फैमिली के ऊपर ही डिपेंड कर रहा है।
नहीं, मेरा सोच है, मैंने मतलब अच-, मतलब एक नहीं होता अच्छा खाना और बढ़िया गाना के अलावा दूसरा चीज़ मैंने सोचा ही नहीं। और शादी की बात घर वाले मालिक है, घर वाले सोचेंगे समझेंगे, मेरा कोई चॉइस पसंद नहीं है।
चलिए बहुत अच्छा। तो आपने देखा आज हमारे साथ यूपी आजमगढ़ से Soni sahani जी थी, जिन्होंने तमाम उन पहलुओं पे बात किया और साथ ही बताया कि किस तरह से लड़की को चुनौती होता है, लेकिन अगर आपके अंदर हिम्मत है, जुनून है और साथ ही अपनी मंजिल की एक चाहत है तो मौका बस ढूंढते रहिए और समाज का कोई फिक्र नहीं करना है और हर पल बस आगे बढ़ना है ताकि आप जिसके लिए बने हो वो मुकाम और सरताज आप बने। इन्होंने बहुत सारी ऐसी बातें थी और बहुत सारी चीज़ों पे इन्होंने खुलकर अपना जो बयान है रखा। इस प्रकार और भी जो तमाम चीज़ें हैं मैं आपके लिए लेकर आऊँगा। और लास्ट पर एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि कैसा लगा आज आपका ये जो दिन था वो कैसा रहा?
आज का दिन सर मुझे बहुत अच्छा लगा।
और जाते जाते अपने फैंस के लिए क्या कहना चाहेंगी?
और अपने फैंस से यही कहूँगी कि आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा मुझे प्यार आशीर्वाद दें ताकि मैं जल्दी अपने लक्ष्य को हासिल करूँ। <laughs>
तो आज का जो हमारा सफ़र था यहीं ख़त्म करते हैं और फिर अगले वीडियो में आपके लिए क्या कुछ नया रहेगा इंतज़ार करिए और ये वीडियो को देखिए, लाइक कीजिए, कमेंट करिए, जरूर बताइएगा कि कैसी लगती हैं और फिर आने वाला वीडियो में आप किसको देखना चाहेंगे भी कमेंट जरूर कीजिएगा और हमें दीजिए इजाज़त।